फिर राजा किसके तुल्य कैसा हो इस विशे को कहते हैं भावार्थ इस मंत्र में उपमा और वाचक लुपतोपमा अलंकार है हे राजन आप कब सूर्य के समान न्याय और विने से प्रकाशित सुन्दर द्र्ण अंग युक्त स्रेष्ठ धर्मग्य विद्वान के समान वक्ता हो जैसे इस जगत में सर्वोपकार के लिए इश्वर ने शूर्य बनाया है वैसे ही सब के सुख के लिए राजा बनाया है फिर प्रजा जनों के लिए क्या करें इस विशे को कहते हैं सुख से धन घर और प्रशंसित कामों के सेवने वाले होकर आपकी आग्या में नित्य वरतें इस सुख्त में सविता, राजा और प्रजा के करमों का वर्डन होने से इस सुख्त के अर्थ की इससे पूर्व सुख्त के अर्थ के साथ संगत जाननी चाहिए यह 71 सुक्त और 15 वर्ग समाप्त हुआ अब 72 सुक्त का पारंभ है उसके प्रथम मंत्र में अध्यापक और उपदेशक किसके तुल्य क्या करें इस विशे को कहते हैं भावार्थ इस मंत्र में वाचक लुप्तोपमा लंकार है हे प्रजा जनों जैसे सुर्य को प्राप्त होकर चंद्र आद लोक प्रकाशित होते हैं वैसे ही अध्यापक और उपदेशकों का संग कर सब प्रकाशित आत्मा वाले हों फिर वे किसके तुल्य क्या करते हैं इस विशे को कहते हैं भावार्थ इस मंत्र में वाचक लुप्तो लुप्तोपमा अलंकार है। वैसे कुसित सिक्षा को विनस्ट कर अच्छी सिक्षा की वर्षा करो। फिर वे किसके तुल्य क्या करें इस विशे को कहते हैं। है अध्यापक वा उपदेशकों आप लोग पवन और बिजली के समान सरवत्र अनुकूलता से संग वाले होते हुए उत्तम संतानों को उत्पन कर मनुस्यों के हित करने वाले शरीर और आत्मा के बल को उत्पन करें। जिससे शत्रों की सेना को सह सकें। इस सुक्त में इंद्र, सोम, अध्यापक और उपदेशकों के काम का वड़न होने से इस सुक्त के अर्थ की इससे पूर्व सुक्त के अर्थ के साथ संगत जाननी चाहिए। यह बहत्तरवा सुक्त और सोलहवा वर्ग समाप्त हुआ। अब तीन रिचा वाले तिहत्तरवे सुक्त का तारंभ है। उसके प्रथम मंत्र में राजा किसके तुल्य कैसा हो इस विशे को कहते हैं। भावार्थ इस मंत्र में वाचक लुप्तोपमा अलंकार है। जो राजा मेघ का सूर्य जैसे वैसे शत्रूओं का विदीन करने वाला जेश्ठ महात्मा धर्मात्मा जनों की पालना करने वाला प्रजावान प्रथवी पर सुख बरसाने वाला होकर प्रजाओं में न्याय का निरंतर उपदेश करे। वही प्रथवी के तुल्य शमाशील और प्रतापवान पथा प्रजा जनों के पिता के समान वरते। फिर उस राजा को कैसे सेना के अधिकारी करने चाहिए इस विशे को कहते हैं। भावार्थ हे राजन जो न्याय से प्रजा पालने के लिए प्रसन पूर शरीर आत्मबल युक्त वीर विद्वान होमें वे सेना पती हों जिससे शत्रूँ के जीतने और उनकी सेना के सहने और उसे छिन भिन करने तथा विजय और धन को पाने को समर्थ हों। फिर वह कैसा हो इस विशे को कहते हैं। अर्थ की इससे पूर्व सुक्त के अर्थ के साथ संगत जाननी चाहिए। यह तिहत्तरवा सुक्त और सत्रहवा वर्ग समाप्त हुआ। अब चार रिचा वाले चौहत्तरवी सुक्त का प्रारम्व है। उसके प्रथम मंत्र में राजा और वैद्य कैसे स्रेष्ट हूं। इस दिशय को कहते हैं। भावार्थ इस मंत्र में वाचक लुपतोपमा अलंकार है। जो राजा और वैद्यवर रोगों के शरीर के प्रवेश्य पहले ही दूर करते हैं। तथा कुनीदी और कुपत्य को भी पहले दूर करते हैं। उनके पुरुशार्थ से सब मनुस्य बहुत धन, धान्य और आरोग्यपनों को प्राप्त होते हैं। फिर वे क्या करें इस विशय को अगले मंत्रों में कहते हैं। भावार्थ इस मंत्र में वाचक लुपतोपमा अलंकार है। आप वैद्य विद्या का प्रचार कर, हमारे शरीरों को निरोग कर और पुरुशार्थ में प्रवेश कराके दुखों को अलग कर अच्छे वैद्यों का सतकार करो। भावार्थ इस मंत्र में वाचक लुपतोपमा अलंकार है। हे मनुस्यों जैसे महोशध्य और बहिप्राण वाय। सबकी सदा पालना करते हैं, वैसे उत्तम राजा और वैद्य जन समस्त उपद्रों और रोगों से निरंतर रक्षा करते हैं। इस सुक्त में और प्राण के समान वैद्य और राजा के कामों का वर्डन होने से इस सुक्त के अर्थ की इससे पूर्व सुक्त के अर्थ के साथ संगत जाननी चाहिए। यह 74.वा सुक्त और 18.वा वर्ग समाब्त हुआ। अब उन्नीस रिचा वाले 75.वे सुक्त का आरंभ है। उसके प्रथम मंत्र में शूर वीर किसे धारन कर क्या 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 करें इस विशे को कहते हैं। भावार्थ इस मंत्र में उपमा अलंकार है जो मेग के समान सुन्दर कवचों को धारन कर युद्ध करते हैं। वे घाव से रहित शरीर वाले हुए वैरियों को जीत सकते हैं। जिस जिस प्रकार से शरीर में घाव करने वाले शस्त्र नोकदार नौ हों उन-उन उपायों का वीर जन सदैव आश्रे करें। फिर वीर किससे क्या करें इस विशे को कहते हैं। भावार्थ इस मंत्र में वाचक लुप्तोपमा अलंकार है जो मनुष्य धनुर वेद को पढ़के पूरा शस्त्र और अस्त्र बनाने का अभ्यास कर प्रयोग को जानते हैं वे ही सरवत्र विजई होते हैं फिर ये किससे कौन क्रिया को करते हैं इस विशे को कहते हैं भावार्थ इस मंत्र में उपमा अलंकार है हे वीर पुरुषों जैसे प्रियमित्र पति के साथ इस्त्री पियारी संबध अरथात प्रेम की डोरी से बधी हुई है और जैसे विद्यार्थनी कन्याओं के साथ पढ़ाने वाली विदुशी इस्त्री बधी हुई दुख से और अविद्या से पार पहुँचाती है वैसे ही यह धनुश की प्रत्यंचा युद्ध से पार पहुँचाकर सदैव सुखी करती है फिर वे वीर किन से क्या करें इस विशे को कहते हैं भावार्थ इस मंत्र में उपमा अलंकार है हे वीर जनों, जैसे समान प्रीत की सेवने वाली पत्मी, पती को तथा माता पुत्र को निरंतर सुखी करती है, वैसे शस्त्र और अस्त्रों से शत्रूँ को निमारो, फिर वीरों को क्या धारण करना चाहिए, इस विशे को कहते हैं, भावार्थ, इस मंत्र में वाचक लुक् अपमा अलंकार है, हे वीर पुरिशों, यदि धनुष को तुम धारण करो, तो शत्रों को विदीन करके, पुत्रों के प्रति पिता जैसे, वैसे प्रजाब पालना करके, समस्त शत्र सेनाओं को जीत सको, फिर वीर जन किसके तुल्य क्या करें, इस विशे को करें, इस